Welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो फ्रेंड्स, आज बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है और ये अपडेट स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से है, जो staff selection commission SSC JE की वैकेंसी जो 2019 में आई थी civil electrical and mechanical and quantity surveying and contracts की, तो इसका फाइनल रिजल्ट अब रिलीज कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे कि कितना कट ऑफ गया है और कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है और किन लोगों को कौन सा डिपार्टमेंट मिला है, department wise cut off कितना है और सिलेक्शन किन लोगों का हुआ है। तो डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं subject junior engineer civil mechanical electrical and quantity surveying and contracts examination 2019 declaration of final result. तो फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है और कितने कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ इसके बारे में भी डिटेल्स में डिस्कस करेंगे, ब्रांच वाइज एंड कौन से लोगों को कौन सा डिपार्टमेंट मिला है और कितने मार्क्स लाने वाले को कौन सा डिपार्टमेंट प्रिफर्ड किया गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं the result of junior engineer civil mechanical electrical and quantity surveying and contracts examination 2019 paper 2 was declared by the commission on 23/11/2021 on the basis of cut off fixed by the commission in paper 2। तो 23 नवंबर 2021 को पेपर 2 का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया था। इसके बाद 2532 कैंडिडेट्स पेपर 2 के लिए क्वालिफाई हुए थे एंड सिविल में, एंड तीन सौ अंठावन कैंडिडेट्स इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियरिंग में अपेयर हुए थे और क्वालिफाई हुए थे इसमें सेकंड पेपर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो टोटल 2532 सिविल में एंड तीन सौ अंठावन इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इन कैंडिडेट का हुआ था, इतने कैंडिडेट का। तो आगे देखते हैं क्या है। कंसिक्वेंट अपॉन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक हज़ार एक सौ बावन candidates have been finally selected for appointment. Allocation of post and department to the selected candidates has been made on the basis of merit cum order of preference of departments exercised by the candidates at the time of document verification. तो जैसे जैसे आप लोग प्रेफरेंस दिए थे उसी के अकॉर्डिंग अगर आपका मार्क्स आया है तो उसका सिलेक्शन उसी डिपार्टमेंट में हुआ है। तो ग्यारह सौ बावन कैंडिडेट्स में एक हज़ार आठ सिविल इंजीनियरिंग एंड एक सौ चवालीस electrical and mechanical engineering selected for appointment to the post in different departments are given below. तो category wise कितने कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है तो वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहले तो category क्या है? एससी category में वैकेंसी एक सौ इकहत्तर थी और टोटल एक सौ इकहत्तर कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है। एसटी में तिरासी सीट था और तिरासी कैंडिडेट्स का मीन्स जितना सीट है उतना सिलेक्शन हर एक department में हो गया है। किसी भी department में सीट खाली नहीं है और किसी भी category में सीटें खाली नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं अब कट ऑफ कितना गया है और civil engineering में वेरियस department में कितना कट ऑफ गया है। जैसे यहाँ पर दिया गया है department कोड, तो बी जो है बी कोड ये सेंट्रल वाटर कमीशन civil के लिए कोड है। तो बी category में बी कोड जो department है central water commission C W C, इसका कोड है department कोड बी कोड जो है वो सेंट्रल वाटर कमीशन है civil के लिए। तो ई डब्ल्यू एस में civil सेंट्रल वाटर कमीशन जिन लोगों को अलॉट हुआ है, मतलब बी अगर आपका जो रिजल्ट है उसमें अगर आपका बी अलॉट हुआ है तो मीन्स आपका सेंट्रल वाटर कमीशन और ब्रांच आपका civil है। तो उस ब्रांच तो आपको पता ही है, लेकिन कोड अगर आपका सी डब्ल्यू सी मिला है तो कोड आपका बी होगा। इसमें ई डब्ल्यू एस category के लिए वैकेंसी बासठ थी और बासठ में बासठ फिल कर लिया गया है, एक भी सीट खाली नहीं है। तो टोटल मार्क्स 304 गया है। Selected last selected candidates means cut off इसको बोला जा सकता है। तो ई डब्ल्यू एस category के लिए 304 मार्क्स कट ऑफ गया है और पेपर टू में जो लास्ट मार्क्स था कट ऑफ वो एक सौ बहत्तर गया ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए। और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ से भी सिलेक्शन होता है, तो लास्ट डेट ऑफ बर्थ जो है वो 10 मई उन्नीस सौ तिरानवे लिया गया है। इसके बाद एससी category में 103 वैकेंसीज थी, तो 103 पे सिलेक्शन हुआ है और दो सौ बहत्तर नंबर टोटल कट ऑफ गया है। और final and paper one and paper two दोनों मिला करके, एंड पेपर टू का जो कट ऑफ है वो 157 गया है। एसटी category में उनचास सीट था और उनचास सीट पे सिलेक्शन हुआ है, दो सौ सड़सठ मार्क्स कट ऑफ गया है अप्रोक्स और पेपर टू में एक सौ पैंसठ मार्क्स लास्ट कट ऑफ गया था। ओबीसी category में एक सौ इकहत्तर सीट थी और एक सौ इकहत्तर सीट पे वैकेंसीज फिल कर लिया गया है, फील्ड किया गया है एंड इसका कट ऑफ जो है वो 305 गया है। और ये सब सेंट्रल वाटर कमीशन के लिए civil के लिए एक सौ नवासी मार्क्स पेपर टू के लिए लास्ट कट ऑफ गया था, जो लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं। इसके बाद अनरिजर्व category में बात करें सेंट्रल वाटर कमीशन में ही यहाँ पर भी बी है, तो इसमें दो सौ पंचानवे वैकेंसी थी, इसको फुल फिल कर लिया गया है और इसका cutoff marks 319 के अप्रोक्स गया है और पेपर टू में एक सौ चौरानवे लास्ट मार्क्स जिनका आया है उनका सिलेक्शन हुआ है। तो अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, क्योंकि वेबसाइट अभी बहुत बिजी है तो ये Cut off marks का भी पीडीएफ मिल जाएगा आपको, और जो selection list wise candidate list है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो टेलीग्राम का लिंक है और उस ग्रुप में मैं प्रोवाइड कर दिया हूँ, तो आप जा कर के देख सकते हो। इसके बाद जो डिपार्टमेंट कोड डी है, तो डिपार्टमेंट कोड डी किसके लिए है? ये civil engineering में ही डिपार्टमेंट कोड डी, तो डी कोड जो है ये C P W D civil है। तो ई डब्ल्यू एस category में सी पी डब्ल्यू डी में टोटल पाँच सीट था और पाँच फिल कर लिया गया है और इसमें तीन सौ पैंतालीस मार्क्स कट ऑफ गया है और पेपर टू में दो सौ इक्कीस मार्क्स आया था। तो paper one and paper two को मिला करके ही कट ऑफ यहाँ पर निकाला था। तो फाइनल कट ऑफ जो है वो तीन सौ पैंतालीस के अप्रोक्स गया है, मीन्स तीन सौ छियालीस बोल सकते हैं। एंड पेपर टू का जो मार्क्स है वो दो सौ इक्कीस लास्ट मार्क्स गया है जिनका सिलेक्शन हुआ है। एंड एससी category ये है आपका C P W D civil, C P W D civil जो डी कोड है। इसके बाद एससी category में आठ सीट थी, आठ सीट पे सिलेक्शन हो गया है, तीन सौ अठारह मार्क्स फाइनल कट ऑफ गया है और पेपर टू में एक सौ नवासी मार्क्स जिनका आया था लास्ट उनका सिलेक्शन हो गया है। एसटी category में तीन सीट थी, तीनों सीट पे सिलेक्शन हो गया है और फिल कर लिया गया है, तीन सौ पंद्रह मार्क्स फाइनल कट ऑफ गया है और पेपर टू में एक सौ संतानवे मार्क्स जिन्होंने लास्ट लाया था उनका सिलेक्शन हुआ है। इसके बाद सी पी डब्ल्यू डी में ही ओ बी सी में चौदह सीट था और चौदह फिल कर लिया गया, तीन सौ छियालीस मार्क्स फाइनल कट ऑफ गया है एंड दो सौ चौदह पेपर टू में जो मार्क्स लाए थे उनका सिलेक्शन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा डिपार्टमेंट कोड, सॉरी अभी अनरिजर्व का छूट गया। अनरिजर्व category में बीस सीट था सी पी डब्ल्यू डी में और बीस को फिल कर लिया गया है, तीन सौ छप्पन मार्क्स कट ऑफ गया है final paper one and paper two को मिला करके। और पेपर टू में दो सौ अट्ठाईस नंबर जिन लोगों का लास्ट आया था, लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट्स का, उनका सिलेक्शन हो गया था डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। एंड नेक्स्ट जो है वो डिपार्टमेंट कोड एफ है। तो डिपार्टमेंट कोड एफ जो है वो civil central water and power research का है। तो central water and power research हम लोग इसको इरेज कर देते हैं। तो एफ कोड देखते हैं अब हम लोग, तो central water and power research.
तो इसमें ई डब्ल्यू एस में सत्ताईस सीट थी और सत्ताईस फिल कर लिया गया है। तीन सौ अड़तालीस मार्क्स फाइनल कटअप गया है paper one and paper two मिला करके जिन लोगों का इतना मार्क्स आया है उनका सिलेक्शन हो गया है। एंड पेपर टू में 207 मार्क्स जिन लोगों का आया था उन लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था, लास्ट मार्क्स जिनका इतना आया था। एससी कैटेगरी में central water and power research department में चालीस सीट था और चालीस को फिल कर लिया गया है, तीन सौ बीस मार्क्स फाइनल कटअप गया है। एंड पेपर टू में दो सौ सत्रह मार्क्स जिनका आया था उनका सिलेक्शन हो गया है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं एसटी कैटेगरी। तो एसटी कैटेगरी में बीस सीट था और बीस सीट फिल कर लिया गया है, तीन सौ अठारह मार्क्स फाइनल कटअप गया है और पेपर टू में एक सौ नब्बे मार्क्स जिनका आया था उनका सिलेक्शन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए हुआ था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ओ एच कैटेगरी के लिए तो पाँच सीट था, पाँच सीट पे सिलेक्शन हो गया है और दो सौ ग्यारह कट ऑफ गया है एंड एक सौ सोलह मार्क्स जिनका पेपर टू में आया है उनका सिलेक्शन हो गया है। उसी टाइप से central water and power research में ही ओबीसी कैटेगरी में तिहत्तर सीट था और तिहत्तर पे सिलेक्शन हो चुका है, तिहत्तर सीट को भी फिल कर दिया गया है और तीन सौ उनचास मार्क्स अप्रोक्स गया है और जिन लोगों का दो सौ पंद्रह मार्क्स पेपर टू में आया था उन लोगों का सिलेक्शन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किया गया था। एंड अनरिजर्व कैटेगरी के लिए एक सौ तेरह मार्क्स, एक सौ तेरह सीट था और एक सौ तेरह को फिल किया गया है, तीन सौ बासठ मार्क्स फाइनल कटअप गया है। जिन लोगों का दो सौ उन्नीस मार्क्स पेपर टू में आया था उन लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था। इसके बाद हमारे पास कोड है I post code, department code जो है वो आई है। तो I code ये किसके लिए है? I code जो है यहाँ पर मेनली दिया नहीं गया है। तो I code में एसटी कैटेगरी के लिए एक सीट था और एक सीट फिल कर लिया गया है जिसमें तीन सौ चौदह मार्क्स फाइनल कटअप गया और दो सौ दस मार्क्स जिन लोगों का पेपर टू में आया है। तो कोड एक बार आप मैच कर लेना, हो सकता है कि हमें हमसे कुछ मिस्टेक हो जाए कोड department कोड के बारे में बोलने में। ओबीसी कैटेगरी में एक सीट था और सबको फिल कर लिया गया है, तीन सौ छियालीस मार्क्स फाइनल कटअप गया। जिन लोगों का दो सौ तीस मार्क्स आया था पेपर टू में उनका सिलेक्शन हो गया। अनरिजर्व कैटेगरी में तीन सीट था एंड तीनों को फिल कर लिया गया है, तीन सौ पचपन मार्क्स फाइनल कटअप गया है और जिन लोगों का पेपर टू में दो सौ पच्चीस मार्क्स आया था उनका सिलेक्शन हो गया है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं अब इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए। तो इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल का कट ऑफ category wise कितना गया है एंड department wise उसके बारे में भी डिटेल्स में हम लोग डिस्कस करते हैं।
तो यहाँ पर डिपार्टमेंट कोड है ए, तो ये जो डिपार्टमेंट कोड है ये बॉर्डर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के लिए है। तो यहाँ पर आप लोग देख लेना कि एक बार डिपार्टमेंट कोड हो सकता है हमसे मिस्टेक हो जाए बोलने में। तो ए डिपार्टमेंट कोड जो है इसमें ई डब्ल्यू एस के लिए आठ सीट थी और आठ फिल कर दिया गया है एंड इसका फाइनल cutoff marks तीन सौ तीस मार्क्स गया है एंड एक सौ छियासठ जिन लोगों का पेपर टू में आया है उनका सिलेक्शन हो गया है। इसके बाद एस सी कैटेगरी में बारह सीट था, बारह फिल कर दिया गया है एंड तीन सौ मार्क्स फाइनल कट ऑफ गया है और जिन लोगों का पेपर टू में एक सौ पचास मार्क्स आया था उनका सिलेक्शन हुआ है। एस टी कैटेगरी में छः सीट था और इसी कोड ए में ही इसके बाद छः सीट जो है उन सारे सीट को फिल कर दिया गया है। दो सौ संतानवे मार्क्स फाइनल कट ऑफ गया था और एक सौ अंठावन मार्क्स जिनका पेपर टू में आया था उनका सिलेक्शन हो गया था। ओबीसी कैटेगरी में पोस्ट कोड ए के लिए ही मींस डिपार्टमेंट कोड ए के लिए ही बाईस सीट था और बाईस पे सिलेक्शन हो गया है, तीन सौ उनतीस मार्क्स कट ऑफ गया है और एक सौ चौहत्तर जिन लोगों का पेपर टू में आया था उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल किया गया था। नेक्स्ट है unreserved category department code A में बत्तीस सीट था, बत्तीस को फिल कर दिया गया, तीन सौ चौंतीस मार्क्स फाइनल कट ऑफ गया था, तीन सौ चौंतीस point four nine means point आप लोग देख लेना। एक सौ इकहत्तर मार्क्स जिन लोगों का पेपर टू में आया था उनका सिलेक्शन हो गया था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल किया गया था। इसके बाद डिपार्टमेंट कोड सी की बात करते हैं हम लोग, तो डिपार्टमेंट कोड सी में ओबीसी और अनरिजर्व का सीट था जिसमें दो दो सीट था और इन लोगों का cutoff marks तीन सौ छियालीस एंड तीन सौ अड़तालीस गया था, जिनका पेपर टू में एक सौ पचासी एंड एक सौ सत्ताईस आया था उनका सिलेक्शन हो गया था। इसके बाद हम लोग बात करते हैं डिपार्टमेंट कोड ई। तो डिपार्टमेंट कोड ई में डिपार्टमेंट कोड हमारा है C P W D central what central public work department. तो ई कोड जो है आप लोग एक बार देख लेना, हो सकता है कि डिपार्टमेंट कोड हम हम दूसरा देख के बोल रहे हैं। तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी आपका डिपार्टमेंट अगर ई मिला है और आपका एडवर्टाइजमेंट में जो भी है तो वही आपका डिपार्टमेंट अलॉट हुआ है, मीन्स आपको वही डिपार्टमेंट में सिलेक्शन होगा। तो पाँच सीट था और पाँचों पे सिलेक्शन हुआ है, तीन सौ तिरपन फाइनल कटअप गया है। जिन लोगों का एक सौ इक्यानवे मार्क्स आया था उनका सिलेक्शन पेपर टू में, तो उनका सिलेक्शन हो गया था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उसको कॉल किया गया था। एससी कैटेगरी में सात सीट था, सातों पे सिलेक्शन हो गया है, तीन सौ पंद्रह मार्क्स फाइनल कटअप गया था, एक सौ अंठावन मार्क्स पेपर टू के लिए गया था। एसटी कैटेगरी में तीन सीट था और तीनों फिल हो गया है, तीन सौ अट्ठाईस मार्क्स फाइनल कटअप गया है। जिन लोगों का एक सौ नब्बे मार्क्स आया था उन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था। इसके बाद हम लोग बात करते हैं ओ एच में एक एक सीट था और एच एच में एक सीट था, लेकिन ये फिल नहीं हो पाया, ये खाली रह गया।
ओबीसी category में चौदह सीट था, चौदह फिल हो गया, तीन सौ अड़तालीस मार्क्स जिन लोगों का आया है फाइनल कट ऑफ, तो उन लोगों का सिलेक्शन हुआ है। पेपर टू के लिए एक सौ पचासी मार्क्स सफिशिएंट था। अनरिजर्व category में तेईस सीट था और तीन सौ चौवन मार्क्स फाइनल कट ऑफ गया, एक सौ नवासी मार्क्स पेपर टू के लिए था। इसके बाद डिपार्टमेंट कोड जी की बात करते हैं, जिसमें SC, OBC and unreserved category के लिए एक एक सीट था और तीन सौ चौदह एससी के लिए एंड तीन सौ सैंतालीस ओबीसी के लिए एंड अनरिजर्व के लिए तीन सौ चौवन मार्क्स फाइनल कट ऑफ गया है। और पेपर वन में OBC, SC and unreserved के लिए एक सौ छियासठ, एक सौ तिरानवे एंड एक सौ उनासी मार्क्स जिन लोगों ने लाया था उन लोगों का सिलेक्शन हो गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। इसके बाद डिपार्टमेंट कोड एच की बात करते हैं तो ईडब्ल्यूएस में एक सीट थी, एसटी में एक सीट एंड ओएच में एक सीट। तो E W S, S T and O H के लिए कट ऑफ तीन सौ बासठ, तीन सौ अट्ठारह एंड दो सौ इकहत्तर गया था फाइनल। जिन लोगों का पेपर टू में दो सौ दस मार्क्स आया था एंड एसटी के लिए एक सौ इक्यासी एंड एक सौ चालीस मार्क्स आया था एंड ओबीसी category के लिए एक सौ चौरासी, तो final cut off OBC category में तीन सौ सैंतीस मार्क्स गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आप अभी तक अपना रिजल्ट नहीं देखें और आपको लगता है कि मेरा सिलेक्शन हुआ है तो आप यहाँ पर देखिए नीचे में डिपार्टमेंट कोड भी दिया गया है। तो ए जो है वो junior engineer electrical B R O के लिए है and B junior engineer A जो है वो बी आर ओ के लिए दिया हुआ है एंड बी जो है वो सेंट्रल वाटर कमीशन के लिए दिया हुआ है। नहीं, ए एंड बी दोनों बी आर ओ के लिए है एंड सी डी ये सी डब्ल्यू सी के लिए है, सेंट्रल वाटर कमीशन। तो इस टाइप से कोड दिया हुआ है, हो सकता है हमने गलत बतला दिया आपको मिस्टेक से। तो आपका जो डिपार्टमेंट कोड है उसी को आप प्रीफर करना कि हाँ यहाँ पर जो कोडिंग दिया हुआ है, क्योंकि हर एक साल डिपार्टमेंट का कोडिंग चेंज हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने अपना रिजल्ट नहीं देखा है तो लिंक टेलीग्राम का ग्रुप का डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं।